नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Asclepius Ayurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे Kutumb app पर आप अपने संगठन का रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे। इस सेशन के माध्यम से हम बताएंगे Kutumb app के परिचय के बारे में, Kutumb app kya hai, प्रोफाइल इसमें कैसे बनाएं और अपने संगठन का यदि आपको रजिस्ट्रेशन करना हो तो हम अपने संगठन का रजिस्ट्रेशन कैसे करें। तो आइए दोस्तों देखते हैं। सबसे पहले Kutumb app के बारे में परिचय हम बताते हैं आपको। Kutumb app एक सोशल प्राइवेट नेटवर्क है जिसे IIT Indian Institute of Technology engineers के द्वारा बनाया गया है। इस पर रजिस्ट्रेशन कर आप अपने कम्युनिटी से जुड़ सकते हैं। तो आइए दोस्तों हम देखते हैं सबसे पहले इसमें प्रोफाइल हम कैसे बनाएं। Kutumb app पर प्रोफाइल बनाने के लिए आपको सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर से इस ऐप को डाउनलोड करना है। डाउनलोड होने के बाद उसे इंस्टॉल करके अपना मोबाइल नंबर के द्वारा उसमें साइन अप करना है। साइन अप करते समय जैसे ही आप मोबाइल नंबर डालेंगे एक ओटीपी आएगा जो कि ऑटोमेटिक वेरीफाइड हो जाएगा। अब इसमें आपको अपना पहला नाम, लास्ट नेम और पिन कोड डालकर सबमिट करना है। सबमिट करते ही आपके पास दो ऑप्शन मिलेंगे। सबसे पहला है संगठन में ज्वाइन करने के लिए और दूसरा है रजिस्ट्रेशन करने के लिए। तो हम आपको अब बताएंगे रजिस्ट्रेशन कैसे करें। Kutumb app पर अपने संगठन में रजिस्ट्रेशन के लिए आपको सबसे पहले Kutumb app के वेबसाइट पर जाना है। वेबसाइट पर जाने जैसे ही आप जाइएगा उसमें एक ऑप्शन आएगा संपर्क करें, वो उसको चूज कर लेना है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर संपर्क करें पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको एक फॉर्म खुलेगा। फॉर्म खुलने के बाद उस फॉर्म को अच्छी तरह आपको भरना होगा। फॉर्म को जैसे ही आप भरिएगा, आप देख सकते हो फॉर्म का फॉर्मेट कैसे है। सबसे पहले आपको फॉर्म में जो भी स्टार मार्का दिया हुआ है उसको आपको फिल करना है। फॉर्म में सबसे पहले आपको संस्था का नाम डालना है। उसके बाद आपको बताना है कि आपकी संस्था में टोटल कितने लोग जुड़े हैं, उसका आंसर देना है। उसके बाद आपको अपना नाम बताना है और अपना मोबाइल नंबर डाल के सबमिट करना है। आप जैसे ही मोबाइल नंबर डालकर सबमिट कीजिएगा, फॉर्म को अच्छी तरह से भरकर सबमिट करने के बाद Kutumb app आपके द्वारा जमा किए गए फॉर्म को चेक करता है। चेक करने के बाद जैसे ही रजिस्ट्रेशन पूर्ण होता है आपको अपना पर्सनल डिटेल भरना होता है। उसके बाद अपने संगठन को सर्च करना है। सर्च रिजल्ट में यदि आपकी संस्था का नाम आता है तो रजिस्ट्रेशन को पूर्ण माना जाएगा और यदि नहीं आता है तो उसे अपूर्ण माना जाएगा। अपूर्ण होने के कंडीशन में आपको Kutumb app कम्युनिटी का मेल करना होगा या उसके कॉन्टैक्ट नंबर पे जाकर उसे कॉन्टैक्ट करना होगा। Kutumb app पर अपनी समस्या से अवगत करने के लिए आपको ईमेल आप स्क्रीन पर देख सकते हो फ्लैश हो रहा है। उसके बाद यदि Whatsapp के द्वारा कॉन्टैक्ट करना है तो आपको Whatsapp नंबर भी फ्लैश हो रहा है। तो आई होप दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।